हलो फ्रेंड्स मालवारेसिपीज डोट को में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूं जो कि घरों में कही बार बच्चे कोई चीज नहीं खाते हैं तो हम उन्हें किस तरीके से कुछ नया आया कुछ अलग जो संब्सक्रिया तैस्टी सा बना के दे दें और आजकी हमारेसिपी अठीट की मसालेदार पूर्य किसी न किसी तरीके से बच्चों को फिलाना है तो हम अलग अलग प्रकार से अच्छी अच्छी चीजि़े बना जार देते हैं तो बच्चे के बड़े सब को पसंद आती ह तो फ्रेंट्स आज की हमारी जो रेसिपी है पालक की मसालेदार पूरी चलिए उसके लिए सामगरी देख लिए उसके लिए मैंने लिया है ये पालक है और पालक को मैंने अच्छे से वाश कर लिया है इस तरीकी करके डंठल निकाल कर पतियों को ही रखा है और इन्हें मैंने ऐने अच्छे से पानी में धहाँ की आ hago चेई पती है तो चमच मेंने 2 छोटे चमचThank भीन आच फ्रीश बिसनन ही है और यहींग है 21 60 करीमिर्श है पाउड़र है और कर दे चमचत जिरे का पामडर और थोड़ा सामकरी में डुट लुकटा बनाना शुरू करते हैं तो आप हमनने एक मिक्सी का चोठा बचार ले लिए और यह अद्रक का टुकडा है तो आप मिक्सी का चोठाका जोकटा बचल यह टीए यह श मक्डेर्ण कि तो यह लिर के अशरी है और ये जो मेर झाल झाल करको झाल पूडी का वेसे हमें आज का आटा लगाकर रेडी कर लेना है हुआ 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 है हुआ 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 हु झाल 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 पूड़ी को दल लिया है और देखेंगे हमारी काफी अच्छी पूड़ीया बनी है फुली-फुली और हमने गेस को बंद कर दिया है और अब थोड़ा सा ठेंडा होने का इंटिजार करते हैं तो फ्रेंड्स फाइनली हमारी पालक की मसालेदार पूड़ी बनके रेडी हो गई है और यह बहुत ही टेस्टी बनी है और अगर आपके बच्चे तीखा पसंद नहीं करते तो आप मिर्च को अवाइड भी कर सकते हैं आप इन्हें आलू की सबजी के साथ दही के साथ या फि अगर अभी तक आपने नहीं देखे तो उपर काड में देख सकते हैं तो इस तरीकी की पूड़ी बनाएं और आप ध्यान रखें कि अच्छा गरम रहे तो पूड़ी अच्छी फूल जाएगी और फ्रेंड्स से यह बहुत ही अच्छी रेसिपी है बहुत ही हल्दी मिलती रहे तो फूड़ी फ्रेंड्स से एक नहीं रेसिपीस के साथ राधा है